यारो का तशन है और कभी जी सामने नहीं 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 दिखने लगती है और यह तो बढ़ी जन्नाटेदार भी बता रहा हूं जैसे ही मुझे कोई इसका एलाज मिल जाएगा आपको दवा देदूंगा और हमको क्यों दोदोगे हैं अगर किसी को बिमारी हो गई तो आप गवाद दे तो सकते रहे ना उसको बात तो एकदम ठो है चतुरवेदी जी भाभी जी बता मता के एक बात बताईए तो पूछे अगर सुसाइटी में किसी को हो हो की इंफेक्शन हो गई तो आप करेंगे क्या बाभी जी अगर किसी को ऐसी बीमारी हो गई ना तो उसको पांच दिन हम कमरे के अंदर बंद रखेंगे ता कि किसी दूसरे को इंफेक्शन न हो जाए कहिए ठो ठो चतुरवेडी अंकल नमस्कार अरे यादू को पचसतर बार समझा चुका हूँ कि चतुरवेडी नहीं चतुरवेडी, चतुरवेडी, चतुरवेडी अरे इतनी मुश्किल हम अपना नाव बनाये हैं यह तम्हारा लड़का नाव हमारा खराब कर रहा यार ओके अंकल आपके लिए गर्मागरम पकोड़े चतुरवेडी जी भाभी जी चोड़िये ना यह सब बाते और खा खाके पकोड़े खाए हमने बनाये हैं खास आपके लिए वो भी तीन तरह के मिर्ची के हैं, आलू के हैं, प्यास के हैं खाएए अच्छा बाभी जी, आप कहें और हम माने न, ऐसा दो हो यह नहीं सकता हम खाते हैं भाभी जी हाएए हुँ ह्हुँ हुँ हुँ कicamente पाएで खाते हैं झाओ यो जkeeping ये चाओ लाए मैं मैं बानी जेह मू मैं बानी ओके अरे मुँपे पानी गाने के लिए बोला था मुँपे नहीं ओ सौरी चतरुवेडी अंकल बच्चा है अरे यह बच्चा नहीं यह तो चच्चा है भाबे जी पाकोड ने मिर्ची में बनाई थे यह मिर्ची के पकावडे बनाए थे वहयर चत्वर्वेडी जी बच्चा ल१ कर दिए आंप माहने करेंगे क्या ने बबी जी हां आने आपको मांक कर हम नाराज नहीं हैं, हम आपसे कभी नाराज हो सकते हैं, क्या, नहीं न, आप करें, और हम ना मानें, ऐसा कुछ हो नहीं सकता, बाबी जी, अब हम यहां आए हैं, तो जरा हम अपना सीसा भी देख लेते हैं. अब तो पथाना होगा, चतुर वेडी अंकल आ रहे हैं. हमारा प्यारा सीशा कहा गया? अबर इन लोगों ने हमारे सीशे के साथ कुछ भी टोकिया ना, तो मैं इनको छोड़ूंगा नहीं. एक एक तू, यहां क्या कर रहे हो? वह बालचल कर रहो है, चतुर वेडी जी. क्याने कि मैंने बालों में जेल लगाया, तो शीशा देख के सेट करना आसान होगा ना? इसका मतलब इनको शीशा दिख रहा है, लेकिन अगर इनको शीशा दिख रहा है, तो हमको क्यों ने दिख रहा है? कि इनशच्सार हुरा है सबर्दस्त।। moving. याँसी विमारी है कि कभी चीज सामने होती है, बिन। और कभी कभी चीज सामने नही होती, फिर भी दिखने लगते है. कَّई हमको वही आखोंगी वीमारी तो नहीं हो गई? ่ाबाताई! जलो अच्छा हुआ चतुरवेदी जी यहां से चले गए और हमारे प्लान के मताबिक हम लोगों ने यकीन दिला दिया है कि हीशा यहां पे है वह भी गए नहीं है मतलग बाहर ही खड़े हैं क्या अब बाहर खड़े-खड़े कह रहे हैं कि ऐसे कैसे हो सकता कहीं यह लोग हमारी ठोट नहीं कर रहे हैं एक बार जाके फिर से अंदर आ रहे हैं क्या क्या नहीं हां वो अंदर आ रहे हैं लग जाओ काम पे हुआ है हुआ है दे रहा हुआ है यह था कर रहे हो अब चतरवाइदी जी देखिया ना खिड़की खुली रहने की वज़े से पूरे शीशे पर दूल जम गई है बस भाही साफ कर रहा था करूं साफ हां करो इनको भी शीशा दिख रहा है और यह शीशे पर जमी धूल साफ कर रहा है लेकिन मुझे क्यों नहीं दिख रहा है ना शीशा न धूल इसका मतलब जरूर मुझे आखों वारी बीमारी हुई हमको यह भीमारी हो गई हम किसी को पता नहीं होने देंगे वर्ना अगर अगरवाल साहब को पता चल गया तो हमको कमरे के अंदर पास दिन तक रहना पड़ेगा हरे लुए इस धूम जिजू यह इधरा है यह उदा व्हार कि तो में काम करो मेरा है अगरवाल साहब कहां जो लफंतर रहते हैं न जिजू लफंटर का रहते हैं प्रेम नहीं हम्या के वहां देखना कि हमारा जृषण पंदानी शीशा है, वो सही सलामात है की नहीं? समझी ना? जो, जो जो जड़िए ज़ा हाँ, जीजू यह इदार आओ, इदार खुन देखो वहाँ पे न, चिहादा लटर पटर मत करना समझी न, बस सीधे जाना और सीधे घर आना जीजु हम सीधे कैसे जाएंगे आगे जाके लेफ्ट लेना ही पड़ेगा मेरे प्यारे जीजु बोले जीजु तर्द जा ये भी ना अरे प्रेम क्या बोला शीशे वाले ने शीशा तो बन जाएगा लेकिन शाम तक मिलेगा करते रहना पड़ेगा करते रहना पड़ेगा के शीशा जूटा नहीं है अब आपने का था जूट बोलना गलत बात है हमेशा सच बोलना होता है फिर जूट क्यों अरे गीता में द्रवान कृशन ने क्या कहा है उन्होंने कहा है कि वो जूट इसके बोलने से किसी का नुकसान ना हो वो जूट जूट नहीं होता अब देख अगर चत्रवेदी सहाब को पता चल गया कि उनका शिशा तूट गया है तो उन्हें कितनी तकलीफ होगी होगी ना ओके पापा लेकर इसका मतलब यह नहीं कि तुम हर बात पर जूट बोलना शुरू करतों हां मैं पड़ लूंगा तर लेकिन हम कहके क्या कह रहे हैं अगरवाज सहाब हमें नहीं लगता कि हम कहके कह देंगे और मान मान के मान जाएंगे चत्रवेदी जी कि हो हो के उनी की आंकों में कोई प्रॉब्लम है अरे वो कर करके क्रॉस चेक जरूर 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 करेंगे हाँ बीना जी अब बिल्कुल सही कह रही है जीजुने मुझे यहां इसलिए भेज़ है कि जा डॉली जाकर देख तरा मेरे खांदानी शिचा ठीक है कि नहीं अब क्या कहूँ देखा हम कहके कि यही कह रहे थे अरे बीना जी डॉली कुछ भी जाके बोले चतुरुवेदी साथ को वह इसकी बात पर यकीन करने वाले नहीं है हमें किसी ऐसे आदमी की हेल्प देनी होगी इसकी बातों पर चतुरुवेदी साथ यकीन कर सके लेकिन ऐसा इंसान होगा कौन तो पपी सर बात ही है कि आप हमारी हेल्प करेंगे ना आरे हेल्फ क्यों नहीं करेंगे हैल्फ कॉन करता है खचर जी इनसान करता है ना है तो हम क्यों नहीं हेल्प करेंगे आने दीजिया उनको मुझे आप करेंगे पापा चतुरवेडी अंकल आगए आगए अरे क्या बढ़िया शीशा है अगरवाल साफ कमाल का शीशा है मैं इसको एक एड़ फिल्म में यूस कनना जाता हूं इसको फ्रेम दियो है ना कमाल का फ्रेम है लेकिन पपी सर ये शीशा तो चतुरवेडी साहब का शीशा है अगरे लेकिन दे के वो नहीं देंगे ना परमिशन वो तो इस आइने में किसी को देखने ना दे आप ले जाने की बात कर रहे हैं अरे क्यों नहीं देंगे परमिशन कौन देता है कौन देता है परमिशन धर्गोष जी नहीं ना इंसान देता है ना तो हम परमिशन ले लेंगे आज आए जाए पिर देखते हैं बात करते हैं अरे अरे आए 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 देखे ए चाहे इसमें पर कमाल का शिशा आपका चतुरुवेदी साहब मतलब आपनी की शेकल अच्छी ना होना तो भी अच्छी दिखाई देती यह चतुरुवेदी जी ये शीशा हमें बहुत करना है खास करके इसका फ्रेम हम इसको एक एड फिल्म में यूज करना चाहते हैं कहां है यहां है इधर है इधर है काउन सा है सामने वाला आप कंफर्म है 100% करुपम है कि तदोगे कि क्या लोग है लाग दो लाग जोबलों देदेंगे हां इनको भी शीशा दिख रहा है मतलब अब तो कंफर्म है कि हमें कोई बेकूफ नहीं बना रहा है बलकि सच में हमें आखों का इंफेक्शन हुआ है कि आरे बोलिया ना क्या सोच रहे है क्या लेंगे बड़ा बड़े दूँगा हम सोच कर बताएंगे वह क्या है ना कि हमको बहुत ज़री काम याद आ गया ठीक है ना लाग दो लाग में तम इसको फ्रेम भी न दी लेकली फ्रेम है कहाँ वहाँ बाबी जी चतर वेदी आपने सुन लिया आपके दिल की बात थी न हमने सुन सुन के सुन ली अच्छा ओफर है हां हाँ अरे वाँ वाँ पप्पी जी पप्पी जी कमाल की अक्टिंग के आपने तो अजे अक्टिं काँ चुहा जी नहींना इंसान करता है न लेकिन गोज फ्रकॉतर वेदी है न वो तो ना इनसान है श्रकॉत है वो भॉल्भी है लो मुड़ी देखें मैंने रिस पर सी दिमाग ऐँ बाट डाली है कि उनको आप एसी बीमरी हूई है की चीज सामने होती है लेकिन उनको दिखती नहीं है बोलिए हाँ नाइट्रोजन से लेकर हाइट्रोजन तक मैंने हाँ बोलने गले कहा था अच्छा अरे हां तो अप्भी नहीं बोला हाँ चत्रुवेदी के दिमाग में अगर ये बात आ गई कि उनको सब कुछ दिखना है सिवाए शीशे के तो क्या होगा ये बात हमारे दिमाग में आई क्यों नहीं कि अगर हमको आँखों की बिमारी होती तो सिर्फ शीशा ही नहीं बलकि हमें और भी कई चीज़े दिखाईना पड़ती इसलिए अब हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि चतुरवेडी साहब को शीशे के इलावा कुछ और भी चीज़ दिखाईना दे सोचता हूं तो अब क्या होगा पापा होगा बिटा जो होगा वो नाई टोजन से लेकर हाइड्रोजन तक ही होगा और मिश्णा जी नमस्कार चत्रवेडी जी नमस्कार नमस्का सब ठीक-ठाक है अच Tucson अच्छाम उमके एक बात बताईए ये जूळा आपको दिख रहा है हां दिख रहा है और ये पार्क में बच्चे खेलना ये भी दिख रह है हां वो भी दिख रहा है लेकिन क्यों आपको नहीं नजरा रहा है अरे नहीं नहीं यार हमको क्यों नहीं दिख रहे हैं कमाल बात कर रहे हैं आप आप जाईए यार राइम बर बात कर रहे हैं मेरा यार कैसा है यार कमाल बात है इनको भी बच्चे दिखाई पड़ रहे हैं को भी जूला दिखाई आच्छा यारों, तुम कभी जुट नहीं बोलते ना? कभी नहीं और हमेशा तुम सच बोलते हो? हमेशा तो चतरवेडी अंकल को तकलीफ होगी और पापा ने कहा है, उनको कभी तकलीफ नहीं होनी चाहिए बेटा, नाइट्रोजन से लेके हाइट्रोजन तक. चत्रवेडी अंकल, शीशा अमर प्रेम की यहाँ है, अच्छा? अच्छा, यारो, अच्छा, तुम जरा ऊपर देखो, कौन से फ्लोर पे, थोड़ा सा आउर ऊपर, टेरेस पे, अरे नहीं, आसमान की तरफ देखो, आसमान में देखा, और ये देख के बताओ, तुमें क्या दिखाई पड़ रहा है, कवा, इतनी तेचिला रहा है, देखा, तुमें क्यों नहीं दिखेगा, पिर देख रहे हैं, जो किसा उड़ रहा है, इसे कवा दिख रहा है, और हमें सिर्फ बादल दिख रहे है, इसका मतलब, आँखों की बीमारी हमें हुई तो है, यह यारो भी दे निख रहा है, पापा, यारो आ गया, आ गया, और मुझे एक बहुत बड़ी आइडिया भी आ गया है, सब लोग ध्यां से सुनो, आओ, यह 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 कैसे होगा, यह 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 कैसे होगा, बीरा जिना आपना ट्यूब लाइट हो, अच्छा, सुनो ध्यां से, अब जेखो जेखो, मैंने यारो के अंदर एक हजार एक जोग भरे ना, उनको आज सुनाने का टाइम आ गया है, ओके पापा, सब सुना दूंगा, ओके, बापा, चत्रवेडी अंकल आ रहे हैं, आ रहे हैं? और उसकी बात बंदर ने बोला, के भाईया यह मैं नहीं कर सकता, क्या जोख रहा है, अरे मैंने क्या जोख मारा है, अरे मुझे तो यारो ने सुनाया, और मैंने आगे से सुना दिया, यारो के माल के जोग आता है, यारो को, चत्रवेडी साहब, आज आपको यारो बहुत बढ़िया जोग सुनाएगा, आप सुनिये, बहुत मता आएगा आपको, चेतुरवेदी जी बाबी जी चेतुरवेदी साबत खड़े क्यों आया? बैठे ना सर तू यहां क्या कर रहा है? कुरसी पर बैठो यह कुरसी पर बैठा है पर हमें कुरसी नहीं दिखाई दे रही है इसका मतलब सब सही कह रहे हैं हमें पक्का आखों की बीमारी हो गई है पर किसी को पता नहीं चलनी चाहिए वनना ठो हो जाएगा खर आखों की बीज़ गई हो जाखों की बीज़न चाहिए